जय हिंद दोस्तों, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में बम्पर बहाली आ गया है। टोटल पोस्ट दस हज़ार एक सौ एक है। इसके बारे में उम्मीद करते हैं आप लोग जान चुके होंगे, लेकिन संक्षेप में आपको बताते चलेंगे। सबसे पहले इम्पोर्टेंट डेट्स के बारे में बताने वाले हैं, साथ में फ़ी क्या लगने वाला है वो भी बताने वाले हैं। और मेन जो मोटो है इस वीडियो का, इसमें आप सभी के सिलेबस के बारे में अच्छे से समझा कर बताने वाले हैं, ताकि आप लोग भी सिलेबस को अच्छी तरह से समझ पाए और उसके अकॉर्डिंग अपनी तैयारी जो है शुरू कर सके। जी हाँ दोस्तों, चलिए बिना किसी देरी का वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप सभी से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों ग्रुपों में हर जगह शेयर कर दीजिए। हर किसी को सिलेबस के बारे में इतनी डिटेल से समझने का जो है मौका मिल सकेगा। तो चलिए वीडियो को करते हैं शुरू। स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं मैंने एक नोटिस खोल रखा है, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग बिहार सरकार। सबसे पहले बता दें कि जो आपका सीबीटी बेस्ड टेस्ट होने वाला है और उस टेस्ट में आप अगर उत्तीर्ण होते हैं तो उस आधार पे आपका चयन होगा। और बता दें कि आपका जो एग्ज़ाम लेने वाला है वह B C E C E board लेने वाली है, जिस बोर्ड के माध्यम से आप लोगों ने डिप्लोमा का एंट्रेंस एग्ज़ाम पास करके बिहार के विभिन्न प्राइवेट और सरकारी कॉलेजों में पढ़ के पास किए हैं। तो इस बोर्ड को आप बखूबी समझ पा रहे होंगे और क्वेश्चन का लेवल भी क्या होगा ये भी आप समझ सकते हैं। चलिए इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें हम लोग तो सबसे पहले बता दें कि ये जो है पोस्ट है संविदा बेस्ड है, कॉन्ट्रैक्चुअल पोस्ट है, परमानेंट इसको नहीं समझिएगा और ना ही परमानेंट पोस्ट का आपको किसी तरह का लाभ मिलने वाला है। नियोजन का जो एक आपका सैलरी फिक्स किया हुआ है वो सैलरी आपको पर मंथ मिलेगा, उसमें कोई D A H A R A कुछ नहीं मिलने वाला है, टी ए, और जो फिक्स है जो वेतनमान है वो वेतन ही मिलेगा आपको। तो ये पद जो है राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग बिहार सरकार के अधीन विशेष सर्वेक्षण कार्यक्रम के अंतर्गत मानदेय आधारित संविदा के पदों पर संविदा के पदों पर नियोजन हेतु ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड परीक्षा के आधार पर पैनल निर्माण संबंधित आवश्यक सूचना से संबंधित आवश्यक सूचना है। देखिए जो आप लोग ऑनलाइन करेंगे उसका रजिस्ट्रेशन जो है प्रारंभ होने वाला है वह तेरह अप्रैल 2023 से, ठीक है। और ऑनलाइन भरने हेतु रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि है वह है 12 मई 2023 है और आप पेमेंट करने का जो तारीख दिया गया है वह 12 से 12 मई 2023 तक पेमेंट कर सकते हैं। ठीक है, वही बात कर ले कि आपको सुधार करने का भी मौका दिया जाएगा 18 मई से 20 मई तक, तीन दिनों का। यहाँ पे अभी एग्ज़ाम डेट का सूचना नहीं दिया गया है, यथा समय सूचित किया जाएगा बताया जा रहा है। तो अभी एग्ज़ाम की उम्मीद नहीं है और ना किसी तरह का डेट दिया गया है। यहाँ पे देख पाएंगे ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा आपका। ठीक है, तो चलिए बिना किसी देरी का सिलेबस पे चलते हैं। कितना क्वेश्चन होने वाला है, कैसा सिलेबस होने वाला है। और एक बात और बताते चले कि फ़ी जो है सभी ओबीसी, जनरल और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए आठ सौ रुपये रखा गया है। ठीक है, वही एससी एसटी या पीडब्ल्यूडी होंगे, ठीक है, उन सभी को, उन सभी के लिए चार सौ रुपये रखा गया है। तो ये चीज़ ध्यान रखेंगे। लेकिन हाँ, एक चीज़ कहेंगे, यहाँ मुझे आपत्ति हो रही है इस फ़ी से, क्योंकि कॉन्ट्रेक्चुअल पोस्ट है और फ़ी आठ सौ रुपये, चार सौ रुपये काफ़ी ज़्यादा होता है, काफ़ी ज़्यादा होता है। तो इतना फ़ी नहीं होना चाहिए था हमारा समझ से। आप लोगों को क्या लगता है, आप लोग कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए आप सिलेबस देखते हैं। देखिए, टेक्निकल पेपर का जो सिलेबस है वो कुछ इस प्रकार से। आप लोगों ने जो डिप्लोमा में मैथ पढ़ा है वहाँ से प्रश्न होंगे। अप्लाइड फिजिक्स, अप्लाइड केमिस्ट्री और इंजीनियरिंग ग्राफिक्स जो फर्स्ट ईयर में पढ़ा है वहाँ से क्वेश्चन होगा। Introduction of IT systems, electrical and electronics engineering से प्रश्न होंगे। Engineering mechanics, building construction, construction material से प्रश्न होंगे। बेसिक सर्वे, एडवांस सर्वे से क्वेश्चन होगा। मैकेनिक्स ऑफ मटेरियल्स जो सॉम पढ़े थे वहाँ से प्रश्न होगा। कंक्रीट टेक्नोलॉजी है, जियो टेक्नोलॉजी है, geo technology sorry geo technical engineering से प्रश्न होंगे। हाइड्रोलिक से प्रश्न होंगे। थ्योरी ऑफ स्ट्रक्चर होगा। बिल्डिंग प्लानिंग एंड ड्राइंग से भी प्रश्न होगा। Transportation engineering, design of steel and RCC structure, estimating and costing, water resources engineering, programme elective, entrepreneurship and startups, public health engineering, advance design of structure, programme elective, open elective COE से प्रश्न होगा। तो ये सारे यहाँ से प्रश्न आने वाले हैं आप सभी के। ठीक है, ये रहा टेक्निकल पेपर जिसका वेटेज जो है 75 है। ठीक है, 75 प्रश्न यहाँ से प्रश्न आने वाले हैं। ठीक है, वहीं पे नॉन टेक्निकल का वेटेज जो है 25 प्रश्न का है, तो ये भी बहुत मायने रखता है अच्छा स्कोर करने में और 8244 में एक पद आपका चयन कराने के लिए, ठीक है, एक पद आपका रिजर्व करने के लिए। ठीक है, तो थोड़ा इसको हम जो है कि अब समझ सकते हैं कि आप लोग टेक्निकल पे ज़्यादा ध्यान देते होंगे, नॉन टेक्निकल से परिचित भी नहीं होंगे, बहुत सारे ऐसे होंगे, तो इसको अच्छे से एक्सप्लेनेशन करके हिंदी में आपको समझाने का प्रयास करते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं विशेष सर्वेक्षण अमीन पद हेतु सांकेतिक सिलेबस, और हम लोग जो है कि टेक्निकल पेपर के बारे में देख लिए, हम लोग नॉन टेक्निकल पेपर का जो सिलेबस है वो देखने वाले हैं। सामान्य अध्ययन, मानसिक क्षमता और भारतीय भाषा के बारे में। सामान्य विज्ञान के प्रश्नों में दैनिक अवलोकन और अनुभव के मामलों सहित विज्ञान की सामान्य प्रशंसा और शामिल समझ शामिल होगी, जैसा कि एक सुनिश्चित व्यक्ति से अपेक्षा की जा सकती है जिसने किसी विषय, वैज्ञानिक विषय का विशेष अध्ययन नहीं किया है। ठीक है, वर्तमान घटनाओं में यानी कि करंट अफेयर्स, महत्वपूर्ण राष्ट्रीय यानी नेशनल जो न्यूज होगा, अंतर्राष्ट्रीय घटना होगा जो इंटरनेशनल इवेंट्स होंगे, ये ज्ञान का परीक्षण किया जाएगा। यानी कहीं ना कहीं जो है कि नेशनल न्यूज और इंटरनेशनल इवेंट्स का भी प्रश्न होने वाला है। भारत के इतिहास में इसके सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक पहलुओं में विषय की व्यापक सामान्य समझ पर जोर दिया जाएगा। वही भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन पर प्रश्न 19वीं सदी के पुनरुत्थान की प्रकृति और चरित्र, राष्ट्रवाद के विकास और स्वतंत्रता प्राप्ति से संबंधित होंगे। यानी कि कहीं ना कहीं 1800 से लेकर 1947 तक का प्रश्न जो है इसमें बताया जाएगा। ठीक है, और इसके बाद भी इससे संबंधित जो भी होगा वो प्रश्न होगा ही। भूगोल में भारत के भूगोल का पर जोर दिया जाएगा, यानी भारत के भूगोल से ज़्यादा प्रश्न होगा। भारत के भूगोल पर प्रश्न भारतीय कृषि से होगा। प्राकृतिक संसाधनों की मुख्य विशेषताओं सहित देश के भौतिक, सामाजिक और आर्थिक भूगोल से संबंधित होगा। भारतीय राजनीतिक और अर्थव्यवस्था पर भी प्रश्न होंगे जो देश की राजनीतिक व्यवस्था और भारतीय संविधान, पंचायती राज, सामाजिक व्यवस्था, भारत में आर्थिक विकास के ज्ञान का परीक्षण करेंगे। समान मानसिक क्षमता के आधार पर उम्मीदवारों की तर्क और विश्लेषणात्मक क्षमता का परीक्षण किया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से जो है कि इस प्रकार का आपका है नॉन टेक्निकल का पेपर है। ठीक है, समान अध्ययन का जो है सिलेबस यही है आपका, जहाँ से आप देख पा रहे हैं कि 1800 सदी से लेकर 1950 तक का तो प्रश्न होगा ही, हिस्ट्री की बात कर रहे हैं। भारत भूगोल, भूगोल में भारत के भूगोल पर ज़्यादा फोकस होगा। वहीं अर्थशास्त्र का की भी बताया जा रहा है, राजनीति से भी प्रश्न होंगे, ये करेंट से भी क्वेश्चन होगा जो।
तो उम्मीद करते हैं कि विशेष सर्वेक्षण अमीन के पद हेतु जो सिलेबस डिसाइड किया गया है B C E C E board द्वारा, वो बहुत अच्छे तरीक़ा से आप समझ चुके होंगे। और यहाँ जो टेक्निकल पेपर का सिलेबस है, ठीक है, और जो समान अध्ययन का सिलेबस है, इन दोनों की अच्छी पकड़ हो चुकी होगी। अगर आप सिलेबस में पकड़ है तो इसमें अच्छा रिजल्ट कर सकते हैं। सौ प्रश्न है और कहीं ना कहीं कट ऑफ क्या होने वाला है उसके अकॉर्डिंग हम लोग जो है कि जल्द ही वीडियो लाएंगे, जहां से आपको जो है ये पता लगेगा कि आप कितना स्कोर करेंगे तो आपका रिजल्ट हो जाएगा। ठीक है, और हर बेसिस पे, हर परिप्रेक्ष्य में, हर नज़रिए से जो है कि वो कटअप को तैयार करने का प्रयास करेंगे, हर लोगों को फुलफिल करने का प्रयास करेंगे। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि यह वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होगा और आप लोग इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और एलआरसी से रिलेटेड जो है वीडियो लगातार आएगा और आता रहेगा और अपना सपोर्ट और प्यार जो है कि हमारे चैनल पे दिखाते रहिए। जैसा पहले वीडियो आता था एलआरसी से रिलेटेड, अभी भी आएगा, ठीक है। बीच में कुछ दिन फ़िलहाल में किसी कारणवश से वीडियो नहीं बन रहा था, लेकिन अब बनेगा। तो सपोर्ट दिखाते रहिए, प्यार देते रहिए और क्या ही कहें, और सब आप सभी का जो है कि प्यार है। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।